इस वक्ती बड़ी खबर आ रही है आम बजट से जहां वित्मंत्री निर्मला सीता रमन मोदी सरकार के तीसरे कालकाल का पहला बजट पेश कर रही हैं इस दोरान उन्होंने क्रशी सेक्टर के लिए बड़ा एलान किया इस बार के बजट में विटमंत्री ने क्रशी सेक्टर के लिए 1.52 लाग करोड रुपे आवंटित किये हैं विटमंत्री ने कहा कि देश में नैचुरल फामिंग को बढ़ावा दिया जाएगा इसके लिए एक कलोड किसान को सपोर्ट किया जाएगा इससे कलेस्टर फॉर वेजटीबर प्रोड़क्शन स्टार्ट अप कलेक्शन स्टोरिज को भी बढ़ावा मिलेगा इसके अलावा डिजिटल खरीफ पसल सर्वेट 400 जीले में किया जाएगा साथी 10,000 बायो दिसर्ट सैंक्री बनाये जाएगे निर्मला सीतरमन ने अपने लगतार साथवा बजट पेश कर रिकॉर्ड बना दिया उन्होंने जोरान कहा कि भारत की आथिक प्रिधी एक चमकदार अप्रुआज बनी हुई है और आने वाले सालों में ऐसे ही बनी रहेगी भारत की मुद्रस्विती कम और इस्तुरी बनी हुई है और 4 फीजदी लक्ष की और आगे बढ़ रही है तो इस वक्त की बड़ी खबर देश के आम बजट से जहां कृषी सेक्टर को लेकर विटमंत्द निर्मला सीतरमन ने बड़ा एलान किया है इस बार कृषी बजट को बढ़ाकर सरकार ने 1.52 लाग करोड रुपे कर दिया है इस वक्ती बड़ी खबर आ रही है आम बजट से जहां वितमंत्री निर्मलास सीतर अरमन मोदी सरकार के तीसरे कालकाल का पहला बजट पेश कर रही हैं इस दोरान उन्होंने करशी सेक्टर के लिए बड़ा एलान किया इस बार के बजट में विटमंत्री ने क्रशी सेक्टर के लिए 1.52 लाग करोड रुपए आवंटित किये हैं विटमंत्री ने कहा कि देश में नैचुरल फार्मिंग को बढ़ावा दिया जाएगा इसके लिए 1 करोड किसान को सपोर्ट किया जाएगा इससे कलेश्टर फोर वेजटीबर प्रोडक्शन स्टार्ट अप कलेक्शन स्टोरिज को भी बढ़ावा मिलेगा इसके अलावा डिजिटल खरीफ पसंद सर्वेट 400 जीले में किया जाएगा साथी 10,000 बायो दिसर्ट सैंक्री बनाये जाएगे निर्मला सीतरमन ने अपने लगता साथवा बजट पेश कर रिकॉर्ड बना दिया उन्होंने जोरान कहा कि भारत की आथिक पृद्धी एक चमकदार अप्रुआज बनी हुई है और आने वाले सालों में ऐसी ही बनी रहेगी भारत की मुद्रस्विती कम और इस्तुरी बनी हुई है और चार फीजदी लक्ष की और आगे बढ़ रही है तो इस वक्त की बड़ी खबर देश के आम बजट से जहां क्रिशी सेक्टर को लेकर वितमंद निर्मला सीतरमन ने बड़ा अलान किया है इस बार क्रिशी बजट को बढ़ा कर सरकार ने एक दशम्राव पांच दो लाग करोड रुपे कर दिया है किसान तक खाना है तो उगाना है किसान था बड़ा है